दोस्तों, ज़्यादातर बच्चों का ये सवाल रहता है कि सर Back Paper Marksheet पर शो करता है या नहीं, या फिर ग्रेस लगने पर किस तरीके का मार्कशीट बनता है, तो पूरी जानकारी आप लोगों को इसी वीडियो में मिल जाएगी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो पर। आज की वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से मैं आप लोगों को diploma Marksheet के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगा। डिप्लोमा के मार्कशीट में बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं, जिसके बारे में जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो इस वीडियो को आप लोग पूरा एंड तक जरूर देखिएगा। साथ ही अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ज़्यादातर बच्चों का ये सवाल रहता है कि सर Back Paper Marksheet पर शो करता है या नहीं, या फिर ग्रेस लगने पर किस तरीके का मार्कशीट बनता है, तो पूरी जानकारी आप लोगों को इसी वीडियो में मिल जाएगी। अभी आप लोग स्क्रीन पर एक मार्कशीट देख पा रहे होंगे, जो कि एकदम फ्रेश मार्कशीट है। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं, प्रीवियस वीडियो जब मैंने बताया था कि आपको diploma Marksheet और सर्टिफिकेट कैसा होता है, तो मैंने आप लोगों को यही इमेज दिखाई थी। अभी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ Back Paper के बारे में। तो देखिए दोस्तों, जो भी आप लोगों का Back Paper होता था पहले, अगर आप लोग उस बैक सब्जेक्ट को क्लियर कर लेते थे तो फाइनल मार्कशीट पर आप लोगों का नहीं शो होता था। लेकिन अब बहुत बड़ी चेंजेस कर दी गई है, अब आप लोगों के मार्कशीट पर शो होने लगा है। अभी आप लोग एक मार्कशीट देख पा रहे हैं और यहाँ पे आप लोग जो फिफ्थ सेमेस्टर का नंबर लिखा गया है उसके नीचे आप लोग देख पाएंगे एक Back Paper का भी कॉलम आ गया है, जो कि पहले नहीं आता था। फिलहाल अभी यहाँ पे Back Paper का भी कॉलम देखने को मिल रहा है। इसी तरीके से मैं आप लोगों को एक और मार्कशीट दिखा देता हूँ। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ये दूसरे बच्चे का मार्कशीट है और यहाँ पे Back Paper में इसके जितने भी पेपर थे, यानी कि जो थर्ड सेमेस्टर में जितने भी बैक लगे हुए थे, उसको क्लियर करने के बावजूद यहाँ पे Back Paper के सेक्शन में यहाँ पे दिखाया जा रहा है। यानी कि यहाँ पे जो मार्कशीट का दोस्तों बहुत बड़ा चेंजेस कर दिया गया है कि अगर आप लोगों का किसी भी सब्जेक्ट में बैक लगता है तो फाइनल मार्कशीट में वो आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, जिसका लाइव प्रूफ अभी आप लोग वीडियो में देख पा रहे हैं। दोस्तों बात करें ग्रेस की, तो Grace Marks भी जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था पहले ही वीडियो में कि Grace Marks आप लोगों के रिजल्ट पे शो करता है। तो अभी आप लोग ये रिजल्ट देख पा रहे हैं, यहाँ पे रिजल्ट लिखा हुआ है, यहाँ पे साइड में लिखा हुआ है पास विथ जी आर थ्री, यानी कि Grace Marks यहाँ पे तीन नंबर दिए गए हैं। दोस्तों आप लोग साइड में देख पाएंगे जिस भी सब्जेक्ट में Grace Marks मिला होगा उस सब्जेक्ट के नंबर में यहाँ पे फेल भी लिखा होगा, यानी कि स्मॉल में एफ भी लिखा होगा। तो इस तरीके से आप लोग देख पा रहे हैं कि बहुत ज़्यादा चेंजेस कर दिया गया मार्कशीट में। अगर आप लोगों का किसी भी सब्जेक्ट में ग्रेस लगता है तो आप लोग मार्कशीट में इस प्रकार से देखने को मिलेगा। इसी के साथ अगर आप लोगों का बैक भी लगता है किसी सब्जेक्ट में तो भी आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा। यानी कि अगर आप लोगों को किसी सब्जेक्ट में बैक लग जाता है और आप उसे बाद में क्लियर कर लेते हो तब भी यहाँ पे मार्कशीट में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो ये है दोस्तों आप लोगों के मार्कशीट के रिगार्डिंग पूरी इन्फॉर्मेशन। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। इससे रिलेटेड कोई भी सवाल है तो नीचे कमेंट के माध्यम से जरूर पूछिएगा। साथ ही इस वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वाली वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।